नमस्ते दोस्तों दोस्तों किरोसिन का बहुत संकट चल रहा है अभी किरोसिन नहीं मिल रहा है लोग आके कहते हैं हम पेट्रोल में चलाएं या डीजल में चलाएं या किरोसिन में चलाएं और भाई किरोसिन अगर नहीं मिलता है तो पेट्रोल पर चलाओ कोई दिक्कत नहीं है या नहीं है आपको इतना द्वान देखा कि देखा ही नहीं देगा डीजल पर कभी मत चलाओ अगर चलाना है तो पेट्रोल पर चलाओ आई इसके लिए एक सेटिंग करना पड़ेगा दोस्तों देखिए अभी ये फूल्ट आइडिय में उसको दो राउंड ळिला कर रहा हूं तो यह अभी क्योसिन पर सेट है है अभी यह क्योसिन पर सेट है अभी हम पेटरोड डालते हैं पेट्रोड डालके उसको सेड करते हैं देखिए और दोग्राउंड डिला करना पड़ेगा यह को कि एंजिन को दिदम चलता है पेट्रोल की ग्यास और केरोसीन गरम होने के बाद ग्यास बनाता है शाल पेट्रोल तो ग्यास है कभी कि अभी देखिए इंजिन स्टार्ट हुआ अभी देखिए और दो रहाँ धिला करना पड़ेगा उसको कि देखिए आपने कि अब देखिए और भी धिला करना पड़ता है तो पांच राउंड डिला करना पड़ता है पांच राउंड पेट्रोल पर चलाने से कि जितना पेट्रोल ज्यादा जाएगा उतना हावा भी ज्यादा जाना चाहिए नहीं तो इंजिन चलेगा नहीं बराबर अभी दोस्तों हम क्या करते हैं पेट्रोल को कम कर देते हैं और हावा को भी थोड़ा कम कर देते हैं क्योंकि पेट्रोल कम जाएगा तो हावा भी थोड़ा कम जाएगा इतना खोलना नहीं पड़ेगा अभी हम उसको देखिए मैं आपको दिखाता हूं एर स्कूरू काम करता है एक ही जेट के बज़े से यह जो जेट है ना स्लो जेट है उसको बोलते हैं में जेट बाहर रहता है यह देखिए मैंने 32 नंबर का वैर लिया है 32 गेज का वैर है यह जो वाइडिंग वैर है उसके अंदर मैंने डाल दिया जितना पेट्रोल जा रहा था उतना नहीं जाएगा थोड़ा स्लो हो जाएगा पेट्रोल अगर स्लो हो जाएगा एर भी उसी हिसाब से लेगा हो लेकिन इंजिन के कोई फरक नहीं पड़ता है इसे मैंने आपको लगा के भी दिखाऊंगा चेक करके आज मैंने फूल्ट अड़ कर दिया फांच रांड धिला किया था फूल्टाइड कर दिया यह स्कुरू को पेट्रोल जितना जाएगा उतना ही एर वो मांगेगा उतना ही एर हम खोलेगे अभी देखे स्टार्ट हुआ अभी हमने खोलना शुरू किया अब वन अब तू को देट दो राउंड ही हमने खोला है ज्यादा नहीं खोला देखे दो तो धाई राउंड खोला था एक राउंड हमने टाइड किया लाकि दो राउंड में वो सेट हो गया यह पेटोल पर सेट हो गया